केलिए तो फ्रेंश आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत स्वादिश हो अच्छ पेड़े तो फ्रेंश आज हम आपके लिए बनाएंगे टे आप हम शुआ करते हैं सबसे पहली मैंने कढाई अपनी गैस पर दख लिए और कढाई में हम डालेंगे दो तो देखिए हमारा घी अच्छी से मेल्ट हो चुका है आप इसे कंडेशन में मैं इसमें डालूँगी हाफ ग्लास दूद तो देखिए मैंने अपने ग्लास में से इतना दूद बचा लिया है और अब इसे हम थोड़ा मिक्स कर लेंगे दूद को और खीको और फ्रेंस इसका तो थोड़ा अच्छा फ्लेवर लाने के लिए मैं इसमें डालूँगी हाफ टी स्पून एलाइची पॉडर इससे आपकी मिठाई में बहुत अच्छी कुछ दूद आएगी तो देखिए अब हमारा दूद बोल हो चुका है अब इसी कंडिशन में मैं डालूँगी अपना है वह चोकलेट फ्लेवर है तो इसलिए इसका थोड़ा थोड़ा रैड तलर हो चुका है अब फ्रेंची वहीं मिल्क पोडर है जो कि अंगडवारियों में नौर्मली मिलता है मेरी वीडियो में बहुत जी कमेंट आई थी कि हमारा ग्रेन कलर की मिठाई बनती है या हमारी की विती हैं तो अच्छा स्थाय थाष एगीं तो फ्रेंच उसका रीजन यहीं होता है कि जो मुल्क पोड़र अंगडवारी सहमें मिलता है उसमें एक फ्लेवर आते हैं जैसे लायजी फ्लेवर, स्टॉबरी फ्लेवर और चौकलेटी फ्लेवर और बनीला फ्लेवर जो तो फ्रेंट्स आप देख सते हैं अभी यह हैं थोड़ा पतला गोल बनकर तयार हुआ है धीरे धीरे हम इसे पका लेंगे और 10-15 मिंट में आपकी मिठाई बनकर तयार हो जाएगी यह खाने में बहुत ही स्वादिश और अच्छी बनकर तयार होती है और जो साथ चॉकलेटी फ्लेवर हो बच्चों को काफी पिसम रहता है अच्छी बनाने जारी हूँ और इसी के हम बहुती स्वादिश और च्छी पेड़े बना कर दिखाएंगे आपको अच्छी बनाने में दसी मिन्ट लगें कि ज्यादा टाइम भीकुल नहीं लगने वाला है तो इसी तरह आप इसे हिलाते रहेगा आपको इसे छोड़ना एक मिन्ट के लिए भी नहीं ही अगर आप इसे लाना छोड़ देंगे तो इने चिक्तर लग जाएगा और आपकी मिठाईयों में जलने की बू हो जाएगी तो आप इस वात का खास गया रखी कि आपको इसे हिलाते रहना है जितना आप इसे हिलाएंगे उतनी है आपकी मिठाईया का स्वादिश्ट और अच्छी बनकर तयार होंगी तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं हमारी बिल्कुल मिठाईयों जैसे कंडिशन इसकी बनकर तयार हो चुकी हैं अब 10-15 मिट के लिए मैं सीज़ता है रखतूंगी ताकि ये ठंडा होने के बाद हम अपनी मनफसंद इसकी मिठाई बना सकें जैसा हम इसकी सेफ बनाना चाहेंगे वैसे बना सकेंगे तो अब मैं इसे थोड़ी दर के लिए छोड़ देती हूं 10-15 मिट ये ठंडा होने में लग जाएंगे तो देखें आप देख सकते ही ये ठंडा हो चुका है देखें कर लेंगी अब इसे हम कोई बीशेतर हैं जैसे आप देना चाहूं तो मैं इसे एक साइड बगर देती हूं तो तो अपने हाथों को खिकना कर लूगी वे रहे हम इसे कर दो लेंगी इस फरकार की मैं इससे एक दे ज़रना लेकि इसे पे थोड़ा समय प्रेशर दूँगी और इस परकार का डेजाइन बन जाएगा देखी यह देखने में कितना अच्छा दिक रहा है तो सभी को हम इसी तरह थोड़ा प्रेस करकी इस पर यहीं डेजाइन देंगे तो देखी फ्रेंड्स अभी को हम इसी प्र दिखने में बच्ची दिखने में तुसका कोई टैस्ट नहीं होता है कि यह खाने में भी आपको इससे अच्छी लगेगी और अपके पास हो तो आप इसी यूज कर लीजीगा तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने इस पर सभी परचांदी का वर्क लगा लिया हैं और यह पास जो भी राइफ हो वह आप इस पर लगा सकते हूं तो देखिए आप देख सकते हैं हमारे चोकलेटी पेड़े कितने अच्छी दिख रहे हैं तो यह बहुत स्वाधिश्च और अच्छी वनकर तयार हुए हैं तो आप इस रेसिपी को फटा-फट बना कर तयार कर सकते ह तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी मेरी कभी के लाइक किजिए अपने दर्स्तों में शेयर किजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ में नोटिफिकेशन बेल जरू दबाए ताकि आपको हमारी नहीं वीडियो पलिक मिलता यह तो फैंस अगली एक ऐसी नोरे स्के साथ वीसे अफ्समला कात होगी, सब्दक के लिए नमेश्काट अगली एक ऐसी नियो रसकी साथ किसे आपको हमारी ताकि अपने नमेश्काट हूगी